Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So ये वीडियो है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो 2024 का जो है next year CUET PG Political Science International Relation या MAPolitics के लिए एग्ज़ाम देने वाले हैं और प्रिपरेशन या तो अभी तक आपने स्टार्ट कर दिया या करने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं कि एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से जो इस बार बहुत सारा रिक्वेस्ट आया था कि क्लासेस थोड़ी सी पहले स्टार्ट कर दी जाए और इसीलिए एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से जो है अगस्त फर्स्ट से अगस्त अगस्त फर्स्ट से जो है आपका ऑनलाइन क्लास स्टार्ट होगा, ऑनलाइन क्लास। और इस ऑनलाइन क्लास में जो एग्ज़ाम ट्रेजरी का ऑब्जेक्टिव होता है कि क्लासेस के साथ साथ आप कितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकें, क्योंकि जब तक आप पेपर्स को सॉल्व नहीं कीजिएगा तब तक आपके लर्निंग इनटू आउटकम्स को आप ट्रांसलेट नहीं कर पाइएगा, आप खुद को इवेल्युएट नहीं कर पाइएगा कि जो चीज़ आप पढ़ाई करें वहाँ से क्वेश्चन सॉल्व कर पा कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए जो क्लासेस है यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टडी मटेरियल मिल जाता है और ये जो स्टडी मटेरियल है डिटेल स्टडी मटेरियल है। दूसरा ऑनलाइन क्लास होगा और उसके साथ साथ आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। जो थर्ड हो जाता है Previous Papers, और Previous Papers इनफैक्ट आपको जो है नाइन टेन डिफरेंट एग्जामिनेशन के यूनिवर्सिटीज़ के पेपर्स दिए जाते हैं। इसके साथ साथ जो है आपको फोर्थ नंबर पे यूजीसी नेट के पेपर्स प्रोवाइड किए जाते हैं और ये जो पेपर आपको प्रोवाइड किया जाएगा 2004 से लेके 2023 तक का। इसके साथ जो है आपका जो नेक्स्ट प्रोवाइड किया जाता है वो हो जाता है Question Bank, और ये आपको टॉपिक वाइज दिया जाएगा, टॉपिक वाइज। जो सिक्स नंबर पे जो चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएगी वो हो जाती है Test Series. Test Series तो Test Series भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ सीयूईटी का होगा, सीयूईटी का तो 20 सेट्स का आपको Test Series प्रोवाइड किया ही जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ जो जेएमआई है, जे जामिया मिलिया इस्लामिया, इसके आपको 15 सेट्स मिलेंगे। Political Science के इसके 10 सेट्स मिलेंगे आपको आईआर के पेपर्स, क्योंकि जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं उतना ज़्यादा जो है आपको फ़ायदा हो जाता है। और इसके साथ साथ फाइनली आपको साउ के लिए भी, साउ के लिए भी 10 सेट्स का मिलेगा। और सेवेंथ नंबर पे फिर लास्ट में आ जाता है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट तो मॉक टेस्ट भी अराउंड 10 आपको मॉक टेस्ट दिया जाएगा, सो that कि आप इसको लाइव बना सकें, आपके स्कोर्स को चेक किया जाएगा, आपको बताया जाएगा कि यहाँ किस तरीके से आप खुद भी इवेल्युएट कर पाइएगा कि कितने क्वेश्चंस आप सही कर पा रहे हैं, कितने गलत कर पा रहे हैं। और इसके साथ साथ ये तो हो जाता है आपका पार्ट बी का पार्ट ए के लिए जो है अराउंड ट्वेंटी फाइव सेट्स आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ आपको इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जितने भी, जैसे मान लीजिए इंग्लिश के तो प्रैक्टिस सेट हो जाएंगे, रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट, क्वांटिटेटिव के प्रैक्टिस सेट, लेकिन इसके साथ साथ इसके आपको क्लासेस भी दिए जाएंगे सो that कि आपको पता चल सके कि हर एक टॉपिक में मुझे सॉल्व कैसे करना है। अब यहाँ पे जो अप्रोच होता है एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से, तो तीन चीज़ें का होता है। स्टडी मटेरियल आपको इसलिए दिया जाता है सो that कि आपको फिर कोई डिपेंडेंसी नहीं हो बुक पे। जो पहला समस्या स्टूडेंट के लिए हो जाता है वो ये है कि मुझे क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितने डेप्थ में पढ़ना है, और मोस्टली स्टूडेंट्स उसी चीज़ में फंस जाते हैं। या तो वो बुक के पीछे भागेंगे। बुक पढ़ना एक, एक अच्छी चीज़ है इसलिए क्योंकि वहाँ से आपको जो है एक पर्सपेक्टिव मिल जाता है किसी भी टॉपिक को सोचने का, समझने का, इसमें कितने इंफॉर्मेशन है, तो बुक तो पढ़ना ही चाहिए। स्टडी मटेरियल आपको वो सारे कंसाइज एंड क्रिस्प वे में प्रोवाइड किया जाता है कि फिर आप एक बार आपका एक जनरल अंडरस्टैंडिंग हो जाता है, फिर आप फटाफट जो है सॉल्व करना स्टार्ट कर दें। Previous Papers जो अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के दिए जा रहे हैं, Previous Papers से क्या हो जाता है कि आपको पता चल जाता है दो तीन चीज़ें। ए, क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, for example assertion reason type होता है, मैच द फॉलोइंग टाइप होता है, स्टेटमेंट टाइप होता है, या फिर सिंगल मान लीजिए सिंपलर क्वेश्चंस होते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें मैच द फॉलोइंग का, तो बुक्स एंड ऑथर्स के जो क्वेश्चंस आते हैं, जब आपने Previous Paper देख लिया कि इसमें बुक्स एंड ऑथर्स पूछे जा रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि अच्छा, जब बुक्स एंड ऑथर्स पूछे जा रहे हैं तो मुझे जहां पे भी बुक्स एंड ऑथर्स से रेलेवेंट क्वेश्चंस आएंगे उस चीज़ को, या आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो उस चीज़ को कैप्चर करना है। दूसरा जो अप्रोच के बारे में जो पता चल जाता है, for example books and authors हमेशा मैच द फॉलोइंग के टाइप में या सिंपल स्टेटमेंट फिर चार ऑप्शन के रूप में आएगा। बुक का कभी जो है असर्शन रीजन टाइप्स में क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है। तो ये भी पता होना चाहिए कि असर्शन रीजन में यूजुअली कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं। जो थर्ड इसका एडवांटेज हो जाता है कि आपको पता चल जाएगा कि कवरेज, कि क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो एक पार्टिकुलर टॉपिक में कितने डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी समझना बहुत जरूरी है। और इसीलिए एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से ये किया जा रहा है कि अगस्त से जो क्लासेस होगी, लेकिन उससे पहले ही आपको जो स्टडी मटेरियल और Previous Papers, UGC NET papers, ये सारा कुछ प्रोवाइड किया दिया जाएगा, सो that कि आपके पास एक महीने का समय है, आप उस चीज़ में जाके देखिए कि क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं। क्योंकि अभी तक मोस्टली स्टूडेंट क्या करते हैं कि उन्होंने सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन दिया है अपने ग्रेजुएशन के टाइम में, अब ये कंप्लीटली ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन होगा जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा। अगर आपका अप्रोच चेंज नहीं होता है, आपका फोकस चेंज नहीं होता है, तो फिर कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन सॉल्व करने में प्रॉब्लम आएगी।
और इसीलिए एक महीने का समय दिया जा रहा है कि आप अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के अलग-अलग डिफ़िकल्टी लेवल के क्वेश्चंस को देखिए। फॉर एग्जांपल बीएचयू की अगर आप पेपर्स को देखिएगा तो ईजीएस्ट अमंग ऑल होता है, या फिर पौंडीचेरी। लेकिन वहीं अगर हम बात करते हैं JNU की, तो JNU का मोस्ट डिफिकल्ट होता है। तो बीएचयू या पौंडीचेरी से स्टार्ट करना है, फिर आपको JNU तक पहुंचना है। तो वो ट्रांजिशन को भी समझना जरूरी है कि मान लीजिए प्लेटो के बारे में बीएचयू में किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया और प्लेटो के बारे में JNU के एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा गया। और इस बार जो स्टूडेंट से पता चला है कि डिफिकल्टी लेवल थोड़ी सी इंक्रीज की, की कर दी गई है, तो ट्रांजिशन को समझना बहुत ज़रूरी है। JNU का सिर्फ थ्री इयर्स का पेपर है, लेकिन थ्री इयर्स में आप देखिएगा कि थ्री इयर्स में आपका आईआर का अलग था, Political Science का अलग, PISM का अलग, तो JNU के भी आपके नाइन पेपर्स हो जाते हैं। तो नाइन पेपर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके, अगर आप इसको समझने की कोशिश कीजिए कि कितने हाई डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पे अराइज हो सकते हैं। तो इसीलिए ये सारा प्रोसेस है। और अगर आप सीरियस हैं, एंट्रेंस एग्जाम को लेकर सीरियस हैं, तो आप जो है स्टार्ट कर सकते हो। जो क्लासेस जो स्टार्ट होगी वो हम लोग दिसंबर तक कंप्लीट कर देंगे, सो that कि उसके बाद फाइव मंथ्स का आपके पास समय होता है ये सारा Question Bank को, Test Series को और मॉक टेस्ट को सॉल्व करने का। यूजुअली जो साउ का एग्ज़ाम होगा वो आपके अप्रैल मिड या एंड तक कंप्लीट हो जाता है, ट्वेंटी से लेकर थर्टी अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा। यानी अगर आप साउ के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके पास थ्री मंथ्स टाइम हो जाता है आफ्टर कंप्लीशन। अगर हम जे एम आई की बात करें तो वो मई में हो जाता है, मिड मई में अराउंड हो जाता है। तो उस तरीके से आपको जितने जल्दी आप स्टार्ट कर सके प्रिपरेशन उतना ज़्यादा अच्छा होता है। बाकी इसके अलावा आपके पास और भी कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं ऑन the number eight four four eight eight seven eight eight four nine पे। आप इस पर क्विकली Whatsapp कीजिए और आपको कोर्स के बारे में कंप्लीट डिटेल्स दिया जाएगा, किस टाइप के स्टडी मटेरियल्स होते हैं, किस टाइप के जो है आपको क्लासेस कैसे प्रोवाइड की जाए। यूजुअली क्लासेस जो है ये मंडे टू फ्राइडे होगी, मंडे टू फ्राइडे, और वन आवर की क्लास होगी और सैटरडे संडे होता है जहाँ पे आप रिवाइज कर सकें। और ये क्लासेस इवनिंग में होगी या तो सिक्स टू सेवन या seven to eight, so that कि आप अगर कॉलेज भी जा रहे हैं तो वहाँ से कंफर्टेबली आ जाए और सो that की क्लासेस आप अटेंड कर पाएँ। और सारे क्लासेस के फिर आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी गूगल ड्राइव में ऐड किया जाएगा कि इन केस या बाई चांस आप कोई भी क्लासेस मिस कर देते हैं तो फिर आप जो है उन सारे चीज़ को रिवाइज कर सकते हैं।
तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म भी है, उस गूगल फॉर्म को भी फिल कर दीजिए so that we can reach out to you and we can share all the details. इसके अलावा क्लासेस या किसी भी चीज़ के बारे में, प्रिपरेशन के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो इस नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं, या फिर वीडियो के कमेंट में जाके कमेंट कीजिए, we will try to answer it as soon as possible. बाकी अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल भी दबा ले, सो दैट जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है वो सारा आपको मिलता रहे। So thank you and we wish you all the best.